न्यूजेन सॉफ्टवेयर, ईऑन एक्सचेंज और टाल ब्रोस ऑटोमोटिव के स्टॉक्स में हो सकती है अठारह फीसदी तक की कमाई। निफ्टी कंसोलिडेशन फेज में है। उन्नीस हज़ार आठ सौ से उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास स्ट्रॉन्ग सप्लाई जोन दिख रहा है। उन्नीस हज़ार सात सौ से उन्नीस हज़ार छह सौ डिमांड जोन है। अगर निफ्टी उन्नीस हज़ार आठ सौ पचास पॉइंट्स के लेवल को पार कर जाता है तो यह उन्नीस हज़ार नौ सौ नब्बे और बीस हज़ार की तरफ बढ़ेगा। गिरावट की स्थिति में उन्नीस हज़ार पाँच सौ और उन्नीस हज़ार चार सौ पर अहम सपोर्ट लेवल दिख रहे हैं। बैंक निफ्टी में भी कंसोलिडेशन पैटर्न दिख रहा है। चौवालीस हज़ार चार सौ इसके लिए नेक्स्ट रेजिस्टेंस होगा। इसे पार करने के बाद इसे पैंतालीस हज़ार पर रेजिस्टेंस मिलेगा। इस लेवल के पार कर जाने के बाद बैंक निफ्टी में अच्छी शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल सकती है। चौवालीस हज़ार से तैंतालीस हज़ार सात सौ का सपोर्ट लेवल इसे स्टेबिलिटी देने की कोशिश कर सकता है। स्वास्थ्य का इन्वेस्टमेंट के सीनियर टेक्निकल एनालिस्ट का मानना है कि कुछ स्टॉक्स पर दांव लगाने से शॉर्ट टर्म में अच्छी कमाई हो सकती है। उन्होंने इन शेयरों पर दांव लगाने की सलाह दी है। न्यूजेन सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी, इस स्टॉक्स में निवेश की सलाह है। इसका लास्ट ट्रेडिंग प्राइस एक हज़ार इकतालीस रुपये है। इसमें नौ सौ पचास रुपये पर स्टॉप लॉस लगाना होगा। इसका Target Price एक हज़ार एक सौ चौरानवे रुपये है। न्यूजेन सॉफ्टवेयर के स्टॉक्स में अगले दो से तीन हफ्तों में चौदह फीसदी मुनाफा कमाने का मौका दिख रहा है। यह स्टॉक क्लासिकल बुलिश मोमेंटम में है। यह लंबी अवधि के टाइम फ्रेम पर हायर टॉप और हायर बॉटम बनाता दिख रहा है। इसने ट्रायंगल फॉर्मेशन से ब्रेकआउट किया है। नौ सौ साठ रुपए का इसका पिछला स्विंग रेजिस्टेंस लेवल था, लेकिन पिछले सेशन में इसने इस लेवल को तोड़ दिया है। इस दौरान वॉल्यूम भी अच्छा रहा। अब यह स्टॉक तेजी के नए फेज में एक हज़ार एक सौ रुपए की तरफ बढ़ता दिख रहा है। इस स्टॉक की छोटी अवधि में एक हज़ार एक सौ अस्सी रुपए के लेवल को पार कर जाने की उम्मीद है। मोमेंटम इंडिकेटर्स की पोजीशनिंग पॉजिटिव है, जिससे तेजी के ट्रेंड में स्ट्रेंथ का संकेत मिलता है। एयॉन एक्सचेंज, इस शेयर को खरीदने की सलाह है। इसका लास्ट ट्रेडिंग प्राइस छह सौ छह रुपए है। इसमें पाँच सौ पैंतीस रुपए पर स्टॉप लॉस लगाना होगा। इसका Target Price सात सौ चौदह रुपए है। एयॉन एक्सचेंज के शेयरों में अगले दो से तीन हफ्तों में अठारह फीसदी मुनाफा कमाया जा सकता है। इस शेयर ने डेली चार्ट पर क्लासिकल सिमेट्रिकल ट्रायंगल फॉर्मेशन से ब्रेकआउट किया है। इस दौरान वॉल्यूम अच्छा रहा। इस शेयर का ओवरऑल स्ट्रक्चर बुलिश है क्योंकि इसमें इसके सभी अहम मूविंग एवरेजेस से ऊपर ट्रेड हो रहा है। ज्यादातर मोमेंटम इंडिकेटर्स का पोजीशन पॉजिटिव है। इससे शेयर में तेजी जारी रहने के संकेत मिलते हैं। गिरावट की स्थिति में इस शेयर के लिए पाँच सौ पैंतीस रुपए पर स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। टाल ब्रोस ऑटोमोटिव कंपोनेंट्स, इस स्टॉक में निवेश करने की सलाह है। इसका लास्ट ट्रेडिंग प्राइस एक हज़ार एक सौ पच्चीस रुपए है। इसमें एक हज़ार बीस रुपए पर स्टॉप लॉस लगाना होगा। इसका Target Price एक हज़ार तीन सौ चार रुपए है। टाल ब्रोस ऑटोमोटिव्स के स्टॉक्स में अगले दो से तीन हफ्तों में सोलह फीसदी कमाई का मौका दिख रहा है। इस स्टॉक ने हाल में एक ट्रायंगुलर पैटर्न से ब्रेकआउट किया है। इससे इसमें तेजी के ट्रेंड की पुष्टि होती है। इस दौरान वॉल्यूम भी अच्छा रहा। यह स्टॉक अपने ब्रेकआउट पॉइंट से ऊपर बने रहने में कामयाब रहा है। इस स्टॉक में इसके सभी अहम मूविंग एवरेजेस से ऊपर ट्रेड हो रहा है। यह स्टॉक अपने बीस डे मूविंग एवरेजेस से लगातार ऊपर बना हुआ है। इससे इसमें स्ट्रॉन्ग अप ट्रेंड की पुष्टि होती है। Moneycontrol डॉट कॉम पर दी गई सलाह एक्सपर्ट्स की अपनी राय होती है। यह वेबसाइट या इसका मैनेजमेंट इसके लिए जिम्मेदार नहीं है। रीडर्स को इन्वेस्टमेंट से जुड़ा कोई फैसला अपने इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से बातचीत के बाद लेना चाहिए।